Hello friends, welcome back to my channel. Friend, आप लोग कैसे हो ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड, आप लोगों के लिए न्यू किचन टिप्स लेके हम आ गए। फ्रेंड फ्रेंड ये किचन टिप्स आपके बहुत काम आने वाली है, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। फ्रेंड, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा। तो फ्रेंड, अगर चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे हम कोई वीडियो डालें आप लोगों को नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो चलिए देख लेते हैं फ्रेंड, हम कौन कौन से यानी किचन टिप्स शेयर किया है। तो फ्रेंड, इसमें क्या है कि जब हमारे पास यानी बहुत सारी प्याजें आती है और उसमें इस तरह से अंकुर आ जाते हैं, फिर ख़राब भी हो जाती है अंकुर आ, आ जाने की वजह से। तो फ्रेंड, ये आप लोग फेंकिए नहीं, इसका सबसे बहुत अच्छा उपयोग बताने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, बिल्कुल स्किप मत करिएगा। तो आपके पास अगर पानी वाला बॉटल है इस तरह से दो लीटर वाला, ये जो बॉटल है मेरा दो लीटर का है, तो अगर आपके पास भी इस तरह से पेप्सी का है, पानी का है, कोई भी बॉटल हो इस तरह थोड़ा बड़ा होना चाहिए। तो आप ऐसे ऊपर से इसको पहले कट कर दीजिए, जैसे यानी वीडियो में दिखाया जा रहा है। पानी का बॉटल है तो ये थोड़ा सा सॉफ्ट है, नहीं तो आसानी से कट जा रहा है, नहीं तो थोड़ा सा जो बाटल जो होते हैं हार्ड होते हैं तो उनको काटने में थोड़ा सा दिक्कत जाता है। तो फ्रेंड, इस प्रकार से इसको ऊपर का हम निकाल लिए हैं और इसको थोड़ा सा हम यानी ऊपर से अच्छे से बराबर कर देते हैं सीजर की सहायता से। ये देखिए कर दिए हैं। चलिए एक और ले लेते हैं। और एक फ्रेंड, ये यानी डिब्बा था, बड़ा सा डिब्बा था और थोड़ा सा ये नहीं पुराना हो चुका था, इसका यूज नहीं था, तो मैं इसको भी ले ली हूँ और इसको भी उपयोग करती हूँ। तो बहुत अच्छा फ्रेंड, बहुत यानी आपके काम आएगा। तो आपको क्या करना है कि कुछ यानी नुकीली चीज़ लेना है और उसको सबसे पहले गर्म कर लीजिए इस प्रकार से, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। एक हम मोमबत्ती जला लिए हैं, गैस को बार बार जलाना, गैस यानी खर्चा हो ज़्यादा होगा, तो आप इस प्रकार से एक मोमबत्ती जला लीजिए और इस प्रकार से आप इस बॉटल में यानी होल कर लीजिए। थोड़ा सा बड़ा होल रखना है इसमें और दो दो इंच के दूरी पर होल करना है, ज़्यादा पास नहीं करना है। तो इस प्रकार से हम पूरे जो बाटल है तो उसमें कर लेते हैं। दो इंच के दूरी पर होल करना है, फिर ऊपर साइड में दो इंच छोड़ के फिर ऊपर करना है, ऐसे पूरे बाटल में करना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड वीडियो में कैसे कर रहे हैं। इस प्रकार से आप वाटर में होल कर लीजिए। ये देखिए, तो इस प्रकार से हम कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, कर लिए हैं पूरे यानी इस बॉटल में, तो देख सकते हैं इस प्रकार करे हैं। चलिए हम दूसरे भी बॉटल में, डब्बा में जो कंटेनर है ये इसमें कर लेते हैं। तो उसी प्रकार से इसमें थोड़ा सा हम बड़ा यानी होल रखेंगे।
तो थोड़ा सा गर्म होगा, ये कोई भी चीज़ से आप करेंगे तभी होल होगा, नहीं तो इसमें ऐसे आसानी से होल नहीं होगा। तो इस प्रकार से हम इसमें होल कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड, तो इस प्रकार से हम ये देखिए थोड़ा गर्म रहे, चक्कू गर्म है तो थोड़ा बड़ा होल कर लेते हैं। ये देखिए, इसको भी दो दो इंच की दूरी पे करना है, ज़्यादा पास नहीं करना है, ना तो ज़्यादा दूर। और ऊपर भी ऐसे दो इंच की दूरी पे करना है। तो इस प्रकार से हम पूरे वाटर में होल कर लेते हैं। एक यहाँ पर कर देते हैं। तो वीडियो में देख सकते हैं फ्रेंड कैसे कर रहे हैं। तो इस प्रकार से हम पूरे वाटर में कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, दोनों बाटल में होल कर लिए हैं। तो चलिए देख लेते हैं फ्रेंड इसका हम क्या उपयोग करते हैं। तो फ्रेंड आपको क्या करना है, मिट्टी लेना है। आपके गार्डन में मिट्टी होगी ही तो मिट्टी ले लेना है। पहले थोड़ा सा नीचे तली में मिट्टी को डाल देना है। ये जिसमें बड़ा होल करे हैं उसमें उसको पहले हम लिए हैं, उसमें पहले तली में मिट्टी आप डाल दीजिए इस प्रकार से। फिर क्या करिए फ्रेंड, चलिए देख लेते हैं। और जो आपके प्याज में अंकुर आ गया है तो इस प्रकार से उसमें लगा दीजिए। ये देखिए, और थोड़ा सा हम दूरी छोड़ देते हैं क्योंकि फिर जब ये बड़े होंगे एक दूसरे के बहुत पास आ जाएंगे, इसीलिए थोड़ा सा यानी एक एक होल को छोड़ के हम लगाए हैं। अब इसमें लगाने के बाद मिट्टी ऊपर से फिर डाल देते हैं हम। फिर मिट्टी डालने के बाद फिर जो होलों में हम जो प्याज है उनको लगा देते हैं। तो बहुत अच्छा फ्रेंड ये काम आता है क्योंकि इस तरह प्याज जो होती है तो फेंक देते हैं हम लोग, और फिर उसका आपको अगर हरी प्याज की ज़रूरत पड़ जाए तो अगर आप ले आए हैं घर में है तो ठीक है, नहीं तो फिर नहीं मिलती है तो आप इस प्रकार अपने गार्डन में डिब्बे, कोई भी डिब्बे में इस प्रकार होल करके लगा सकते हैं। और फ्रेंड बहुत अच्छी ये एकदम फ्रेश और शुद्ध ऑनियन प्याज के पत्ते रहते हैं। जैसे हम कभी कुछ रेसिपी बनाते हैं उसके लिए भी बहुत अच्छा उपयोग में आ जाते हैं फ्रेंड। तो इस प्रकार से आप घर में प्याज उगा सकते हैं, ज़रूरत पड़ने पर ये बहुत काम दे देती हैं। तो इसे इसी तरह लेयर बाय लेयर हम इस प्रकार से हम प्याज को इसमें लगा देते हैं। अब मिट्टी डालेंगे और लगाने के बाद फिर मिट्टी डालेंगे। जैसे वीडियो में दिखाया गया दिखाया गया है, उसी प्रकार से आप इसमें लगा दीजिए। तो देखिए फ्रेंड, इसमें हम यानी जितना आया है उतना हम इस डिब्बे में लगा दिए हैं। तो चलिए इसमें भी पहले तली में हम थोड़ी सी मिट्टी डाल देते हैं, फिर इसके बाद हम इसमें लहसुन, जो हमारी लहसुन जम गई हैं तो उनको भी हम इसी में लगा देते हैं। तो ये देखिए पहले इसमें डाले हैं और फिर ऊपर से मिट्टी डाल दिए हैं। लेयर बाय लेयर इसको जैसे प्याज को लगाए उसी प्रकार इसको लहसुन को भी लगा लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, इसमें अब लग गए हैं और इसमें अब हम पानी डाल देते हैं। रात हो गई थी लगाते लगाते, शाम टाइम वीडियो नहीं हम लगा रहे थे, इसमें दोनों में हम पानी डाल देंगे। तो इस प्रकार से ये हमारा जो है गार्डन में एक फ्रेश सब्ज़ी तैयार हो गई है। तो चलिए आपको दिखाती हूँ फ्रेंड, यानी पंद्रह दिन बाद कैसे ये एकदम हरे भरे पेड़ हो गए हैं। तो ये देखिए, ये पंद्रह दिन बाद है फ्रेंड, कितने हरे भरे एकदम फ्रेश ओनियन यानी पत्ते तैयार हो गए हैं। आप इसके जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो इसके, इसको तोड़ सकते हैं और इसमें नए पत्ते आते रहते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड ये बहुत यानी हमको यानी टिप्स अच्छी लगी, आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। लहसुन का पत्ता है, आप भी लहसुन का पत्ता जब भी आपको चटनी वगैरह कुछ बनानी पड़ी तो ये भी बहुत यानी काम का है फ्रेंड। तो ये आप लोग ये अपने गार्डन में लगा सकते हैं फ्रेंड। और ये टिप्स आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताएँ। अगर अच्छी लगी थोड़ी सी भी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा तो दूसरे लोगों को भी काम आ जाए।